नमस्कार दोस्तों, मैं रजनीश निगम आप सबका JTC IAS पे स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि हम लोग इवनिंग में आठ बजे से Trigonometry की क्लासेस ले रहे हैं। आज Trigonometry में उसी का अनदर पोर्शन हम लेके चलते हैं। तो आप सब लोग कॉपी और पेन निकाल लीजिए और आगे हम पढ़ते हैं उसके बाद उसमें कुछ आज हम कुछ चुनिंदा क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं और बेसिकली क्वेश्चंस जो है आपके पूछे जाते हैं इस टॉपिक पे और ये जो भाई आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ इस पर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि मोस्ट ऑफ द एग्ज़ाम्स में आपसे डायरेक्टली इसमें से क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए पहले जान लेते हैं कि इसके बारे में आज हम एक्चुअली जो इसके बारे में एक्सप्लेन करने वाले हैं, जिसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, वो है क्वाड्रेंट। क्या बोलते हैं हम उसको? क्वाड्रेंट, या फिर इसको बोलते हैं चतुर्थांश। हम चतुर्थांश के बारे में बात करने वाले हैं। चतुर्थांश बोल सकते हैं। क्वाड्रेंट आपको पता है बेसिकली कितने होते हैं? चार होते हैं। आप इस तरीके से जो बनाते हो, एक्सिस जो बनाते हो, इसमें फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, सेकंड हो गया, और ये आपका थर्ड हो गया, और ये आपका फोर्थ हो गया। कितने क्वाड्रेंट? हमारे चार क्वाड्रेंट होते हैं और चारों, क्योंकि हर एक क्वाड्रेंट जो होता है वो एक दूसरे के नब्बे डिग्री पर होता है भाई, नाइन्टी डिग्री के एंगल पे बनता है हर एक क्वाड्रेंट जो, ठीक है, नाइन्टी नाइन्टी डिग्री का क्वाड्रेंट बनता है, ठीक। तो इसको देखो, इसको हमें देखना है कि कैसे हम क्वेश्चन को इसके भी पे करेंगे। क्वेश्चन आपसे दे दिया जाता है कि भाई थीटा इस क्वाड्रेंट में होगा तो उसके अकॉर्डिंग इसकी वैल्यू निकालिए, ठीक है। तो पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं कि कौन कौन सी वैल्यू पॉजिटिव की होती है, कौन सी नेगेटिव होती है, क्योंकि Trigonometric रेशियो जो है, त्रिकोणमितीय अनुपात जो भी होते हैं, वो कौन से क्वाड्रेंट में कौन सा पॉजिटिव होता है, कौन सा नेगेटिव होता है, ये जानना बहुत आसानी से हम सीख लेंगे इसमें, ठीक है। चलिए पहले हम आगे बढ़ लेते हैं इसके बारे में बना। तो देखो एक काम करो, पहले आप तरीके से एक एक्सिस बना लो। आपको पता होगा ये एक्सिस होती है, अक्ष बोलते हैं इसको हिंदी में। ये आपका पॉजिटिव एक्स एक्सिस होता है, ये आपका नेगेटिव एक्स एक्सिस होता है, ये आपका पॉजिटिव वाई एक्सिस होता है और ये आपका नेगेटिव वाई एक्सिस, ठीक है। जिन लोगों ने निर्देशांक ज्यामिति पढ़ी होगी यानी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ी होगी, उसमें ये चीज़ें पता होगा उनको किस एक्सिस पे कौन सी वाली पॉजिटिव होती है। अगर मैं इस एक्सिस की बात करूंगा तो इस पे सारी वैल्यू पॉजिटिव होंगी, इस एक्सिस की बात करूंगा वाई वाली की तो सारी की सारी ऊपर पॉजिटिव वैल्यू होंगी, लेकिन इस एक्सिस पे वो वैल्यू रखी जाती है जो नेगेटिव होंगी, उस पर भी नेगेटिव। बात समझ पा रहे हो आप? जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे जो एंगल जो बनेगा वो कितने का होता है, नाइन्टी डिग्री का, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट है ये आपका, ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट है और ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट है, क्योंकि यहाँ सब नाइन्टी नाइन्टी डिग्री के एंगल पे फॉलो होते हैं, ठीक है, नब्बे डिग्री के एंगल पे बनता है क्वाड्रेंट। अब अगर मैं इसकी बात करूंगा कि यहाँ वाले इस वाले क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव होगा और कौन नेगेटिव होगा, तो एक बात याद रख लो, जितने भी लोग हैं याद रख सकते हो तो ठीक है, ए और कैसे होंगे वो भी बताऊंगा। ए एस टी और सी, ये चार टर्म याद रख लो, ए एस टी और सी। ए एस टी सी का देखो मतलब क्या होता है बेटा, वो भी समझ। देखो ए एस टी सी का मतलब क्या होता है। ए का मतलब होता है यहाँ पे ऑल से, मतलब जितने भी Trigonometric रेशियो होते हैं वो आपके इस क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होते हैं, सारे पॉजिटिव होते हैं। और कहाँ से कहाँ तक होते हैं आपको ये पता है, ये जीरो होता है और जीरो से लेके यहाँ पर कितना होगा नाइन्टी तक, नाइन्टी तक होंगे। तो मतलब जीरो से नाइन्टी तक जितने भी आएंगे तो उसमें सारे के सारे जो क्वाड्रेंट होंगे आपके, मतलब कौन, साइन हो गया, कॉस हो गया, टेन हो गया, सब के सब पॉजिटिव होते हैं, यानी ऑल पॉजिटिव, सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं, ठीक है, ऑल पॉजिटिव। अगर मैं इसकी बात करता हूँ एस, एस का मतलब आपको पता है क्या होता है, साइन होता है, और साइन का जस्ट ऑपोजिट भी लेना होता है, और साइन का ऑपोजिट क्या होता है, कोसेक। तो इसमें केवल और केवल कौन पॉजिटिव होता है, साइन पॉजिटिव होता है और कोसेक पॉजिटिव होता है, बाकी सब कैसे होते हैं, नेगेटिव होते हैं, बाकी सब नेगेटिव साइन के होते हैं, ठीक है। अगर मैं टी की बात करता हूँ तो टी से मतलब क्या है, यहाँ पे टेन हो गया, और टेन का जो ऑपोजिट होता है वो क्या होता है, कॉट होता है। तो टेन और कॉट जो होते हैं वो कैसे होंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में, मतलब कहाँ से, ये नब्बे हो गया, नब्बे से कहाँ तक, एक सौ अस्सी तक, और एक सौ अस्सी से कहाँ तक ये चलता है, दो सौ सत्तर तक, और दो सौ सत्तर से कहाँ तक हो जाएगा फिर ये तीन सौ साठ तक हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ अस्सी तक, नब्बे से एक सौ अस्सी के बीच में साइन और कोसेक की जो वैल्यू होती है वो कैसी होती है, पॉजिटिव होती है, बाकी सब कैसी होती है, नेगेटिव। क्यों होंगी वो भी बताऊंगा, ठीक है। अभी अगर मैं कॉट और टेन की बात करता हूँ बेटा, कॉट और टेन देखो जो है केवल थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड मतलब एक सौ अस्सी से दो सौ सत्तर के बीच में जितने भी वैल्यू होती हैं वो सारी की सारी कैसी होती हैं, पॉजिटिव होती हैं। कॉट और टेन पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब नेगेटिव होते हैं, यहाँ साइन और कोसेक होते हैं। अब देखो सी से, सी का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस, कॉस और कॉस का उल्टा क्या होता है, कॉस। कॉस और कोसेक जो होती हैं होती हैं ये फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होंगी, बाकी सब जो वैल्यू होंगी वो नेगेटिव होंगी। समझ पा रहे हो? देखो क्यों, अब होती भी क्यों है पहले उनको देख लो। आप लोग इसका जो कि स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, काफ़ी काम में आने वाली चीज़ें हैं ये। अब क्यों होती हैं वो भी हम जानेंगे, जरा आगे की तरफ पढ़ लेते हैं हम पहले, कैसे और क्यों होंगी। देखो आपने इस तरीके से ये, ये बनाया था, आपने इस तरीके से एक्सेस बनाई थी ना अभी, ये एक्सेस आपको पता है कि ये वाली एक्सेस माइनस की होती है, माइनस एक्सेस, ये प्लस की होती है, और ये भी प्लस की होती है, और ये माइनस।
ठीक है। अब देखो आपको पता है कि यहाँ ये जो होता है ना, ये 90 डिग्री का एंगल बनाता है। कितने डिग्री का? 90 डिग्री का एंगल बनाता है। और मैंने यहाँ से ना एक ट्राइंगल बनाया, देखो ऐसे भी ट्राइंगल बना लिया मैंने, और ये ट्राइंगल बना 90 डिग्री का। यहाँ से भी देखोगे तो यहाँ से भी एक ट्राइंगल बन गया 90 डिग्री का, ठीक। अब मैं यहाँ से बनाऊंगा तो यहाँ से भी एक 90 डिग्री का ट्राइंगल बनना है, 90 डिग्री का ही बनाएगी। हर एक क्वाड्रेंट 90 डिग्री पर होता है। यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से भी ये एक बन गया, ये हमने ट्राइंगल बना लिया। अगर मैं इस ट्राइंगल की बात करता हूँ तो आपको ये पता होगा कि ये जो होता है ना, ये क्या होता है, ये परपे ये क्या होता है, ये हाइपोटेनस होता है, क्योंकि 90 डिग्री के जस्ट सामने वाला। और यहाँ अगर कोई सा भी एंगल मान लो, जैसे आपने थीटा मान लिया, तो थीटा के जस्ट सामने जो होता है ना, वो क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हाइपोटेनस हो गया, यानी कि लंब हो गया, ये कर्ण हो गया, तो ये क्या बचा, ये इसके लिए आधार हो जाएगा, बेस हो जाएगा। समझ रहे हो ना मेरी बात को। अब अगर मैं इस वाले के लिए बात करूंगा तो यहाँ पे मैंने क्या बना दिया, ये थीटा बना दिया, थीटा के जस्ट सामने परपेंडिकुलर हो गया, और ये क्या होता है, ये हाइपोटेनस होगा, तो ये इसके लिए क्या बन गया, बेस। सभी चीज़ों को ध्यान से समझना। यहाँ भी 90 डिग्री के जस्ट सामने वाला ये क्या बन गया, ये हाइपोटेनस हो गया भाई। ये अगर हाइपोटेनस हो रहा है, मैं सबके कलर चेंज करता हूँ जिससे आपको समझने में आसानी रहे इसको, ठीक है। ये हाइपोटेनस हो रहा है आपका, हाइपोटेनस हो जाएगा। और ये देखो क्या है, ये मैंने अगर इसमें थीटा मानूँ तो थीटा कौन सा मान लूँ मैं, कोई सा भी थीटा ले सकता हूँ। चलो मैंने ये थीटा ले लिया यहाँ पे, इस वाले पे, ये थीटा है, थीटा के जस्ट सामने वाला ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा आपका, ये बेस बन जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करता हूँ, यहाँ पे इस पे आ जाओ, यहाँ पे मैंने ये थीटा मान लिया, इस जगह पे मैंने ये थीटा मान लिया, ये अगर थीटा माना है तो ये देखो 90 डिग्री के जस्ट सामने ये तो हाइपोटेनस ही होगा, ये क्या बन जाएगा फिर परपेंडिकुलर, ठीक है। अब ये वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, ये हमने कैसे निकाली थी इनको समझ लो। जैसे अगर मैं देखो फर्स्ट में तो सारे पॉजिटिव होते हैं, ऑल पॉजिटिव होते हैं, तो इनके निकालोगे तो सब पॉजिटिव निकलेंगे। इसको देख लेते हैं पहले, यहाँ से क्लियर हो जाएगा आपको। जैसे अगर मैं साइन की बात करता हूँ, इसकी बात कर रहा हूँ, साइन थीटा की बात कर रहा हूँ, और साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, यही होता है ना। अब देखो परपेंडिकुलर ये बाई एक्सिस पे होगी, कोई ना जो भी वैल्यू होगी परपेंडिकुलर ये है इसका, तो बाई एक्सिस पे वैल्यू होगी ना इसकी, अगर बाई एक्सिस पे होगी तो कैसी होगी, पॉजिटिव होगी। हाइपोटेनस देखो हमेशा ध्यान रखना, हाइपोटेनस ऑलवेज पॉजिटिव होगा, चाहे किसी भी क्वाड्रेंट में चले जाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हमेशा पॉजिटिव की बात करेगा यहाँ पे। तो, तो यहाँ अगर हाइपोटेनस की बात करता हूँ, हाइपोटेनस पॉजिटिव है, उससे कोई लेना देना नहीं है भाई, ठीक है। अगर लेना देना नहीं है तो फिर हम उसके बारे में ज़्यादा कुछ करेंगे नहीं, हाइपोटेनस से मतलब नहीं है। आप यहाँ देखोगे तो परपेंडिकुलर भी पॉजिटिव है और हाइपोटेनस भी पॉजिटिव है, तो इसका मतलब साइन थीटा यहाँ पे कैसा होता है, पॉजिटिव, आपने निकाला था, ठीक है। साइन पॉजिटिव होगा तो उसका उल्टा भी पॉजिटिव होगा, यानी कोसेक भी कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, थीटा भी कैसा होगा, पॉजिटिव, क्योंकि जस्ट उल्टा करना है आपको। अब नेगेटिव वाले को देख लो जिससे आप सबका निकाल सको। नेगेटिव वाला कौन सा है, अगर मैं यहाँ पे नेगेटिव वाले की बात करता हूँ तो देखो नेगेटिव वाला कौन सा रहेगा, मैं अगर यहाँ लिखता हूँ नीचे, अगर मैं यहाँ पे टेन की बात करता हूँ, टेन थीटा आपको पता है क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ये मैंने पहली वाली क्लास में करा रखा है तो उनको देख लेना आप। तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, अब यहाँ देखो इसके लिए परपेंडिकुलर क्या होता है बेटा, इसके लिए परपेंडिकुलर क्या है, पॉजिटिव है, चलो पॉजिटिव मान लिया हमने। बेस क्या है इसका, ये बेस किस एक्सिस पर है, इस वाली एक्सिस पर है, इस पे। और ये बेस जो होता है ना वो कैसा होगा, इस वाली एक्सिस पे है तो ये नेगेटिव होगी नहीं, ये वाली एक्सिस तो नेगेटिव होती है। अगर ये कैसा हो जाएगा नेगेटिव, प्लस और नेगेटिव फिर क्या आ जाएगा नेगेटिव। ये टेन थीटा क्या होता है नेगेटिव, तो टेन का उल्टा क्या होगा कॉट, वो भी नेगेटिव होगा, होगा कि नहीं होगा। अगर मैं कॉस की बात करूंगा तो देखो कॉस कैसे निकलता है, कॉस क्या होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस, यही होता है ना। और बेस की अगर हम बात करूंगा तो देखो बेस इसका कैसा है नेगेटिव, इस वाली एक्सिस पर आएगा नेगेटिव होगा, और हाइपोटेनस तो ऑलवेज पॉजिटिव ही होता है, इसको कोई मतलब नहीं। तो प्लस और माइनस क्या आएगा फिर से कॉस भी माइनस हो गया, समझ रहे हो। अब ये थर्ड वाला जो है इसमें कॉस नेगेटिव होता है और यहाँ देखोगे कॉस पॉजिटिव होता है, सॉरी यहाँ पे टेन पॉजिटिव, ऐसे ही निकालना है सबका आपके, क्योंकि यहाँ एक एक करके निकालेंगे तो आपको ये तरीका बता रहा हूँ क्यों, बस याद है आपको वही रखना है जो मैंने अभी आपको बताया था, ये वाला याद तो आपको यही रखना है। निकालना कैसे है ये मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से निकालना होता है। यहाँ ये एक और देख लो, जैसे अगर यहाँ पे सपोज करो मैं टेन को निकालना चाहूंगा, टेन थीटा को, तो क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब परपेंडिकुलर की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो देखो परपेंडिकुलर है क्या, परपेंडिकुलर माइनस एक्सिस पे आ रहा है, आ रहा है ना, इस माइनस एक्सिस पे आ रहा है इसका परपेंडिकुलर, और माइनस एक्सिस पे आएगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और अगर मैं बेस की बात करता हूँ, बेस तो पॉजिटिव एक्सिस पे है तो प्लस रहेगा, लेकिन प्लस और माइनस मिला के क्या बना देते हैं माइनस, इसलिए टेन भी कैसा रहेगा नेगेटिव, ठीक है। और कॉस क्यों पॉजिटिव होगा वो समझ लो। अगर मैं कॉस को निकालता हूँ तो कॉस क्या होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस, और मैंने अभी बता के चुका हूँ कि हाइपोटेनस ऑलवेज पॉजिटिव होता है, इसके सोचना ही नहीं है। तो बेस कैसा है इसका पॉजिटिव है, तो हाइपोटेनस भी कैसा है पॉजिटिव, पॉजिटिव पॉजिटिव क्या हो जाएगा पॉजिटिव, इसलिए कॉस कैसा रहता है इसमें पॉजिटिव रहता है। बात समझ पा रहे हो ना। तो कैसे निकालना है ये सारे एंगल वो मैंने आपको बता दिए कैसे निकालने होते हैं, और इनको ध्यान में रखना है आपने, ठीक है। आज की क्लास Trigonometry की पूरी उसको डिफाइन करती है, ध्यान दीजिएगा। Trigonometry के बहुत बड़े फील्ड को डिफाइन करेगी ये, इसलिए आज की क्लास को बहुत अच्छे से समझ लो आप। अब देखो ये तो था कि सारे कौन कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कहाँ पे पॉजिटिव होंगे, कौन पे कहाँ पे नेगेटिव होंगे, ठीक है। अब एक चीज और जान लेते हैं कि कौन सी वैल्यू किस क्वाड्रेंट में लाई करती है। मेन चीज क्या होता है कि जब प्लस माइनस थीटा में हम चीजों को कन्वर्ट करते हैं तो हमें यही नहीं पता होता कि ये वैल्यू किस क्वाड्रेंट में जाएगी और किसकी वैल्यू होगी, क्या होगा। ध्यान से समझ। देखो ये वाला सबसे महत्वपूर्ण जो कि चीज है जो मैं लिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। अगर ये देखो ये जीरो से लेके कहाँ तक नब्बे तक रहता है, तो मतलब नब्बे से कोई भी वैल्यू कम रहेगी तब भी तो इसी वाले क्वाड्रेंट में होगी। नब्बे से अगर कोई वैल्यू कम होगी तो भी तो इस क्वाड्रेंट में होगी। तो इस वाले क्वाड्रेंट में वैल्यू ध्यान रखना कौन सी जो है लाई करती है, वो करती है नाइन्टी माइनस थीटा, कौन सी लाई करती है? 90 माइनस थीटा अगर होगा तो वो कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा? पहले वाले क्वाड्रेंट में। दूसरे में अगर 90 में से कुछ भी जोड़ोगे तो सेकंड वाले में आ जाएगा ना, तो इसमें कौन सी और वैल्यू लाई, लाई करती है? 90 प्लस, ठीक है, ये सेकंड में लाई करती है। ठीक, अगर मैं थर्ड वाले और इस सेकंड की अभी एक और चीज, 180 तक, 180 से कुछ भी माइनस करोगे तब भी वो किसमें रहेगा? इसी में। इसमें और कौन सी लाई करती है? 180 माइनस थीटा। ठीक है, थीटा क्या एंगल को डिफाइन करेगा यहाँ पे, जो एंगल दे रखा होगा। ठीक, अब अगर मैं थर्ड क्वाड्रेंट की बात करता हूँ तो देखो 180 से कुछ भी प्लस करोगे तो वो किसमें चला जाएगा? थर्ड क्वाड्रेंट में चला जाएगा ना। तो हम इसमें क्या करेंगे, ये भी हो जाएगा, यानी इस थर्ड क्वाड्रेंट में कौन सी वैल्यू लाई करती है? 180 प्लस थीटा, और 270 में से कुछ भी माइनस करोगे तब भी तो थर्ड में रहेगा, तो कितनी हो जाएगी? 270 माइनस, ध्यान रखना ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। अब इसकी बात करूंगा तो इसमें देखो क्यों, कौन सी चीज़ें हैं जो लाई करेंगी। अगर इसमें बात करूंगा तो 270 से जो भी कुछ प्लस करोगे, यानी 270 प्लस थीटा, और 360 यहाँ पर रहेगा, 360 से कुछ भी माइनस होगा तब भी इसमें आएगा। कौन सी वैल्यू रहेगी इसमें? 360 माइनस थीटा। अब 360 से कुछ भी प्लस जाता है तो देखो एक साइकिल पूरा कंप्लीट हो गया, तो वो किसमें चला जाएगा? फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा। इसलिए ये इसमें और कौन सी वैल्यू लाई करती है? 360 प्लस थीटा। फर्स्ट क्वाड्रेंट में 90 माइनस थीटा और 360 प्लस थीटा, सेकंड क्वाड्रेंट में 90 plus theta, 180 minus theta, third quadrant में 180 प्लस थीटा, 270 माइनस थीटा, फोर्थ क्वाड्रेंट में 270 प्लस थीटा और 360 माइनस। बात समझ पा रहे होगे आई थिंक आप, ठीक है। ये जो वैल्यू है ये इस वाले में लाई करेंगी, ये ध्यान रखिए कौन सी वैल्यू किस क्वाड्रेंट में लाई करेंगी, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब जरा आगे ध्यान दीजिएगा इस चीज को। अब देखो इस पे बेसिक क्वेश्चन कैसे बनेगा, पहले एक क्वेश्चन कर लेते हैं फिर आगे भी बढ़ेंगे। अगर इसमें बेसिक क्वेश्चन की बात करता हूँ, बेसिक क्वेश्चन आपसे कैसे बोलेगा, आपसे बोला जाएगा कि if theta lies in second quadrant then, क्या है question, if theta lies in second quadrant and sine theta equal to three by five then find tan theta. देखिए क्वेश्चन क्या है, if theta lies in second quadrant and sin theta equal to three by five then find tan theta. Tan theta की वैल्यू फाइंड कीजिए। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आती तो आप डेफिनेटली आते हुए भी क्वेश्चन का आंसर गलत करके आओगे, भले ही देखो कैसे भी निकाल लो। अब देखो क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है आपने, तो आपके दिमाग में आएगा कि भाई थीटा लगा सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है। अभी आपने पता कर लिया है कि सेकंड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव होता है कौन नेगेटिव होता है। देखो सेकंड क्वाड्रेंट में केवल पॉजिटिव कौन होता है, साइन और कोसेक। साइन और कोसेक की वैल्यू पॉजिटिव होती है, बाकी सारी वैल्यू नेगेटिव होती है। बात समझ पा रहे हो ना? अगर सारी वैल्यू उसकी बाकी नेगेटिव होती है तो आप निकाल पाओगे इसमें कैसे। आपने यहाँ पे क्या करना है, पहले ये बनाना है आपको, ऐसे क्वेश्चन कराया है मैंने, ट्राइंगल बना लेना है। ये क्या हो जाएगा, 90 डिग्री पे बनाया, ये हमने थीटा दे दिया इसको। अब ये क्या होता है, साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू अगर तीन है तो हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच। अगर ये हाइपोटेनस है पाँच हो जाएगा, परपेंडिकुलर तीन है तो आपको पता है पाइथागोरस ट्रिपलेट मैंने कराए हैं और मैं आपको आगे बनाना भी सिखा दूंगा पाइथागोरस ट्रिपलेट्स कैसे बनते हैं। तो देखो ये तीन है और ये पाँच है तो ये कितना हो जाएगा, चार। आप ऐसे भी निकाल लेना पाइथागोरस थ्योरम के उस हिसाब से। तो ये तीन हो गया, चार हो गया, ये पाँच हो गया। अब आपसे पूछा क्या टेन थीटा, तो आपके दिमाग में जो चलेगी ना बात ये चलेगी कि भाई जी टेन थीटा जो होता है ना वो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यही होता है ना, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर इसमें कितना है, तीन है, और बेस कितना है इसमें, चार है। तो आप आंसर निकाल के आ जाओगे कितना हो जाएगा, तीन बटे यही हो जाएगा। लेकिन ये आंसर गलत है। अब क्या हो गया, ये गलत क्यों, क्योंकि इसमें एक लाइन दे रखी है उसकी तरफ आपने देखा नहीं है, वो क्या है, theta lies in second quadrant. Theta जो है ना सेकंड क्वाड्रेंट में होगा तो टेन की जो वैल्यू होती है वहां प्लस की होती है माइनस की, टेन की वैल्यू किसकी होती है, माइनस की। अगर टेन की वैल्यू माइनस की तो इसलिए आंसर इसका क्या होगा, माइनस के थ्री बाई तो टेन जो थीटा जो होगा कैसा होगा, नेगेटिव होगा। Is that clear? तो इस तरीके से आप किसी भी क्वेश्चन को बहुत आसान बना सकते हो और कर सकते हो, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैं आपको देता हूं इस पे, फिर उसके बाद में हम आगे और बढ़ेंगे, इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखो क्या है क्वेश्चन, क्या दे रखा है, थीटा लाइज इन सेक, चलो सेकंड क्वाड्रेंट में ही देख लेते हैं। Theta lies in second quadrant.
theta lies in second. अच्छा सेकंड अभी हो गया है ना, चेंज कर लो, कोई दिक्कत नहीं, सेकंड को हटा दो, सेकंड वाले क्वाड्रेंट का तो अभी करा दिया मैंने। Theta lies in third quadrant, theta जो थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करता है और आपको जो वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है क्या, and sine theta is equal to thirteen by five, कितना दे रखा है thirteen by five, then find, ये सॉरी माइनस थर्टीन बाई फाइव है, ध्यान दीजिएगा, देन फाइंड कॉट थीटा। आपको कॉट थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है, क्या होगी, ठीक है। तो देखो कैसे करोगे इसमें, यहाँ देखो थीटा अगर सेकंड थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तीसरे क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो देखो क्या करना होगा। और आपको पता है कि तीसरे क्वाड्रेंट में अगर थीटा है तो क्या होता है भाई, तीसरे क्वाड्रेंट में अगर थीटा है तो क्या होता है, तीसरे क्वाड्रेंट में कॉट और टेन को छोड़ के बाकी सारी वैल्यू नेगेटिव होती है, होती है ना। तो इसका मतलब यहाँ पे देखो, इसीलिए इसने क्या किया है, यहाँ पर इसने क्या किया था, इसलिए इसने दे रखा है कि थीटा जो थर्ड क्वाड्रेंट में, इसलिए साइन की वैल्यू को नेगेटिव दे रखा है, इसका मतलब सही करके दिया है इसने, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करोगे, आपने इस तरीके से एक ट्राइंगल बनाया। अब ट्राइंगल बनाने के बाद में क्या किया है, ये क्या होता है, साइन थीटा भी आपने पढ़ा है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है। परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है, तेरह, और hypotenuse sorry high perpendicular upon hypotenuse होता है ना, हाँ उल्टा दे दिया, सॉरी ये वैल्यू उल्टी कर लेना, ये पाँच है और ये कितना हो जाएगा तेरह, तो वैल्यू को चेंज कर लेना, ये फाइव और थर्टीन हो जाएगा, ठीक है, वैल्यू चेंज कर लेना इसकी। हाइपोटेनस ऑलवेज सबसे बड़ी साइड होती है, छोटा नहीं हो सकता, ध्यान दीजिएगा, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, ये पाँच बटे तेरह है माइनस का, तो ये कितना आ जाए, ये तेरह है, ये क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो ये तेरह दे रखा है हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर पाँच है, तो ये वैल्यू निकाल सकते हो ना, ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी कितनी बारह, ये कितना हो जाएगा बारह। पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स निकाल लेना, ये पाँच है तेरह है तो ये कितना हो जाएगा फिर बारह हो जाएगा। ये थीटा बनाया आपने, तो ये बारह हो गया। आपसे पूछा कॉट थीटा, कॉट क्या होता है, base upon hypotenuse, sorry base upon perpendicular, पता नहीं, I am not feeling well today, तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, लेकिन क्या है कि आपको डेली क्लास तो देनी है, अब डेली क्लास देनी है तो इसलिए आपको लिए वीडियो तो बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो क्या होता है कॉट थीटा क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, टेन का उल्टा होता है ना, तो ये हो जाएगा कितना बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस कितना है बारह है यहाँ पे, तो ये हो जाएगा बारह, और परपेंडिकुलर कितना है यहाँ पे पाँच है, तो ये कितना हो जाएगा पाँच, तो आंसर कितना आ जाएगा बारह बटे पाँच। क्यों, पॉजिटिव की वैल्यू रखनी है, आंसर पॉजिटिव का आएगा। रीजन क्या है कि रीजन इसमें थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, इसका मतलब थर्ड में केवल टेन और कॉट जो होते हैं वही कैसे होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब नेगेटिव होते हैं।
क्लियर? तो ये इस तरीके से आप कर सकते हो, ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है। <clears throat> अभी हम लौट के उसी पे चलते हैं, इसी पे हमें थोड़ी सी चर्चा करनी है। अब देखो ये जो दे रखा है इसके मुताबिक ही ये पूरा, इसकी स्क्रीनशॉट ले लेना, लिख लेना इसको, बहुत अच्छी चीज़ है ये। अब इसी के मुताबिक आपको क्या करना है, इसी के मुताबिक आपको करना है कि कैसे हम वो जो पूरी चार्ट होती है, जैसे कि 90 प्लस माइनस थीटा कितना होता है, साइन 90 प्लस थीटा कितना होता है, टेन 180 प्लस थीटा कितना होता है, इतने जो लंबी चार्ट जो बनाते हैं ना हम, इतना सब कुछ लंबा करते हैं, उस लंबे को एक सिंपल सी फॉर्मेट में ही हम तोड़, इतना पूरा लिखने की जरूरत नहीं, पूरी चार्ट याद लिखने करने की जरूरत नहीं है, <coughs> पूरा का पूरा आपको टेबल बनाने की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से ही आप कर सकते हो, काफ़ी आसानी से। देखो कैसे काफ़ी चीज़ों को हम आसान बना सकते हो, देख लीजिएगा कैसे बनाएंगे, ठीक है। देखो अगर आपको कहीं पे इस तरीके से दे रखा है, कुछ चीज़ें बना, तीन चार लाइन लिखा रहा हूँ, उसको ध्यान से समझ लीजिए। पहले देखो, पहले समझ लो क्या, अगर कहीं पे साइन दे रखा है, साइन की वैल्यू साइन थीटा हमेशा जो चेंज होगा ना वो किस में होगा, कॉस में होगा। साइन थीटा किस में चेंज होता है, कॉस थीटा में चेंज होता है अगर होगा तो, और कॉस थीटा जो होता है वो किस में चेंज होता है, साइन थीटा में होगा। ये आपस में एक दूसरे के तरीके से चेंज होते हैं, कॉस साइन में, साइन कॉस में होता है। इसी तरीके से अगर मैं टेन की बात करूंगा तो टेन थीटा जो चेंज होता है ना वो किस में होता है, कॉट थीटा में होता है, और कॉट थीटा जो चेंज होता है वो किस में होता है, टेन थीटा में चेंज होता है, ठीक है। ये भी ध्यान में रखना है। अगर मैं यहाँ पे सेक थीटा की बात करता हूँ, सेक थीटा किस में चेंज होता है, कोसेक थीटा में चेंज होगा, और जो कोसेक थीटा होता है वो किस में चेंज होता है, सेक थीटा में चेंज होता है। ये तीन पॉइंट ध्यान में रखिएगा। साइन कॉस में चेंज होता है, टेन कॉट में होता है, और सेक किस में होता है, कोसेक थीटा में चेंज होता है। अब एक और जो महत्वपूर्ण चीज है इसमें जो समझने वाली है, देखो वो क्या है, उसको भी समझो। अगर कहीं पे ये दे रखा है आपको 90 प्लस माइनस थीटा, भाई आपके पास कितनी चीजें लिखी होंगी वो भी देख लो, सारी लिख लो। एक कितना लिखा होगा 180 प्लस माइनस थीटा, यही लिखा होगा। एक लिखा होगा कितना 270 प्लस माइनस थीटा, केवल इन्हीं की आती है बस। एक लिखा होगा आपके पास 360 प्लस माइनस थीटा। हम इन चार फॉर्मेट में ही तो चीज़ों को चेंज करते हैं ना। हाँ जी, हम तीन इन इन्हीं जो के चार फॉर्मेट में तो चीज़ों को चेंज करते हैं। अगर इन चार फॉर्मेट में चीज़ों को चेंज करते हैं तो देखो कैसे हमें करना होगा, कैसे करना होगा समझो। जहाँ कहीं भी 90 प्लस माइनस थीटा दे रखा है और 270 माइनस प्लस माइनस थीटा दे रखा है, तो केवल और केवल ये दोनों ही चीज़ों में चेंज होता है। मैं केवल यहाँ लिख रहा हूँ, इसको समझ लो। केवल हम इसी को चेंज करेंगे। अगर कहीं 270 प्लस माइनस थीटा दे रखा है तो चेंज होगा, 90 प्लस माइनस थीटा दे रखा है तो चेंज होगा, ठीक है। और 180 प्लस माइनस थीटा दे रखा है तो भैया अनचेंज रहेगा, यानी कोई भी चेंजिंग नहीं होगी, यानी नो चेंज रहेगा, अनचेंज, कोई भी चेंज नहीं रहेगा इसमें। 360 प्लस माइनस थीटा की अगर हम बात करेंगे तो ये भी क्या होगा, अनचेंज रहेगा, यानी इसमें भी कुछ नहीं बदलेगा। इन चार चीजों को ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन आपका बहुत आसान होगा। देखो कैसे, अगर कोई आपसे पूछता है कि जी बताइए साइन 120 की वैल्यू कितनी, कितने की, साइन 120 की वैल्यू कितनी होगी। साइन अगर 120 की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो होगी कि नहीं होगी, वो कितना होगा वो हमें देख। अब देखो इस साइन 120 को आप कैसे लिख सकते हो, साइन 120 को आप कैसे लिखोगे, 90 प्लस थीटा, यानी 90 प्लस 30, भाई ऐसे तो लिखोगे ना, साइन 90 प्लस थीटा हो गया ना, और 90 प्लस थीटा होगा तो साइन किसमें चेंज हो जाता है, यानी चेंज होगा। और मैंने चेंज के लिए बताया आपको, चेंज होगा तो किसमें होगा, साइन कॉस में होता है, कॉस साइन में होता है। तो साइन की वैल्यू है 90 प्लस थीटा, यानी किसमें चेंज हो जाएगा, ये कॉस में हो जाएगा। आंसर कितना आ जाएगा, कॉस 30 की जो वैल्यू होगी, यानी कि साइन 90 प्लस थीटा जो होता है, यानी यहाँ रखोगे ना, जैसे ये है, अगर कहीं दे रखा है कि sine 90 minus plus theta, sine 90 plus theta अगर है तो ये किसमें चेंज होगा, बोला है कि 90 प्लस माइनस थीटा चेंज होता है, तो चेंज होगा तो किसमें होगा, कॉस में, तो ये क्या बन जाएगा, कॉस थीटा बन जाएगा, यही बन जाएगा ना, चेंज होगा भाई, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, कॉस थीटा में बन जाएगा, sine 90 plus theta, cos theta और थीटा की जगह पे कितना, 30, तो कॉस 30 की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है आपकी, कॉस 30 की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू, मैंने कराया है, ध्यान में दीजिएगा, तो इसलिए आंसर कितना आ जाएगा, रूट थ्री बाई टू। बात समझ पा रहे हो ना मेरी, ठीक है। तो आप इस तरीके से कर सकते हो। अब देखो इसी को ही और आगे करें, जैसे अगर आपको पूछ रहा है कि जी आपको कुछ नहीं मालूम, आपको टेबल लर्न करने का तरीका बता रहा हूँ, ध्यान में समझिएगा। आपसे बोल, बोल रखा है कि जी बताइए टेन टू सेवेंटी माइनस थीटा की वैल्यू क्या होगी। अब आपने टेबल लर्न तो नहीं की है, लेकिन मैंने बताया था 90 और सत-, 270, 90 और 270 चेंज होते हैं, जो odd multiplication of 90, remember this thing, odd multiplication of 90 will always be change into next term, जो भी नेक्स्ट टर्म होता है उसका उसमें चेंज हो जाएगा, जैसे साइन का कॉस में, कॉस का साइन बैक में भी आ जाएगा। तो देखो तो ऑड मल्टीपल है ना भाई, ऑड मल्टीपल है ये 90 का, तो ये चेंज होगा, चेंज होगा तो 10 के बाद 10 का किसमें चेंज होता है, कॉट में होता है। अब चेंज होता है, लेकिन एक बात जो आपको समझनी है वो क्या है, किसमें चेंज हो जाएगा, ये कॉट में हो जाएगा, यानी क्या बन जाएगा, कॉट थीटा। अब ये जो गया है ना, वैल्यू किसकी थी, 10 की। अब 10 की जो वैल्यू होती है किस क्वाड्रेंट में, ये तीसरे क्वाड्रेंट में वैल्यू होगी ना, और तीसरे क्वाड्रेंट में होगी, और तीसरे क्वाड्रेंट में आपको पता है कि 10 कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, इसलिए इसकी वैल्यू भी कैसी होगी, समझ पाए या नहीं ये बताओ, क्लियर है ये पॉइंट? ठीक है, अगर मैं आपसे पूछ लेता हूँ जी बताइए, एक छोटा सा पूछता हूँ जिससे आपको और आसान हो जाए निकालने में, आप समझ पाओ इसको। जैसे मैंने आपसे पूछ लिया कि जी बताइए कॉस 90 प्लस थीटा है, इसकी वैल्यू क्या होगी? कॉस 90 प्लस थीटा। अब आपको ये मालूम है कॉस 90 प्लस थीटा, 90 में कुछ भी जोड़ा आपने सेकंड क्वाड्रेंट में चला गया, और सेकंड क्वाड्रेंट में पहली चीज कॉस की जो वैल्यू होती है वो कैसी होती है, प्लस होती है, नेगेटिव, नेगेटिव होती है। ठीक है, अब 90 प्लस थीटा और कॉस में 90 का फॉर्मेट आ रहा है तो चेंज होगा, कॉस किसमें चेंज होता है, साइन में, तो इसकी इसकी वैल्यू क्या बन गई, माइनस के साइन थीटा। बात समझ रहे हो ना? तो कॉस 90 प्लस थीटा क्या बन गया अब आपका, माइनस के साइन थीटा बन गया। क्लियर है ये पॉइंट? ठीक है, जैसे अगर आपसे कोई वैल्यू पूछ लेता है, जैसे मैंने अभी पूछा था 120, तो कॉस 120 की वैल्यू आपको निकालनी है, तो देखो कैसे निकालोगे, तो कॉस 120 को कैसे लिखोगे, कॉस 190 प्लस 30, वही एंगल में तोड़ोगे, और कॉस 90 प्लस माइनस थीटा से करोगे तो क्या बनेगा यहाँ पे, कॉस 90 प्लस थीटा क्या होता है, माइनस के साइन, और थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 30, और साइन 30 की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, माइनस के एक बट, मतलब एक बटे तो होती है लेकिन माइनस लगेगा क्योंकि माइनस सेकंड क्वाड्रेंट में जा रही है वैल्यू। बात समझ पा रहे हो ना? ठीक है, इसी तरीके से अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि जी बताइए टेन टू सेवेंटी प्लस थीटा की वैल्यू कितनी, अब टू सेवेंटी प्लस थीटा, अब देखो ये ध्यान में रखना किस क्वाड्रेंट में गया, ये मैंने इसलिए सबसे पहले आपको चीज कराई है कौन सी किस क्वाड्रेंट में जा रही है, ठीक है, ये ध्यान देना। तो टेन क्या है, टू सेवेंटी प्लस थीटा किस में चेंज आ रहा है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ क्वाड्रेंट में टेन की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, नेगेटिव, क्योंकि कॉस और कोसेक ही पॉजिटिव होते हैं। बात समझ पा रहे हो ना? तो इसलिए इस बात को भी ध्यान में रखना है आपने बहुत अच्छे से कि टू सेवेंटी प्लस थीटा किस में गया, फोर्थ क्वाड्रेंट में गया, और फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, इसकी जो वैल्यू होती है वो कैसी होती है, नेगेटिव होती है, और टेन किसमें चेंज होता है, कॉट में होता है, तो आंसर क्या आ जाएगा, माइनस के। ये बात I think आप लोग समझ पा रहे होंगे, मुझे ऐसा लगता है। ठीक है, इसको देख लो, मैं इसको देख के यहाँ पे एक चीज एक बार फिर से करा देता हूँ जिससे आपको और क्लियर रहे। जैसे एक एग्जाम्पल मैं यहीं पर ले रहा हूँ तो ध्यान से समझना। जैसे अगर आपको कहीं पे अगर पूछ लेता है कि जी बताइए साइन 270 प्लस थीटा की वैल्यू क्या होगी, इसको आंस-, इसका आंसर क्या होगा, 270 प्लस थीटा। देखो 270 प्लस थीटा किसमें आता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में आता है, और साइन की वैल्यू पूछिए और साइन की वैल्यू फोर्थ क्वाड्रेंट में कैसी होगी, क्योंकि कॉस और कोसेक ही पॉजिटिव होते हैं तो नेगेटिव होगी, हमने नेगेटिव लगा लिया। और साइन किसमें चेंज होता है, कॉस में। अब आप लोग ऐसा मत बोलना कि जी कॉस की वैल्यू, ये वैल्यू साइन की है, चेंज कॉस में हो रही है, उससे मतलब नहीं है कि कॉस यहाँ पॉजिटिव है। कॉस की वैल्यू होती है कॉस 270 प्लस थीटा तो हम पॉजिटिव लगाते हैं इसको, आप समझ रहे हो। तो क्या हो जाएगा, माइनस के कॉस थीटा। ऐसे करके आप किसी का भी टेबल बनाने की जरूरत नहीं है, आप अपने आप ही किसी का भी एंगल को बना सकते हो, साइन कन्वेंशन आप इजीली तरीके से कर सकते हो। क्लियर है? मैं आशा करता हूं कि आप सब लोगों को ये चीज़ समझ में आई होगी, क्योंकि देखो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, इस बात को समझ लो। केवल जो मेन पॉइंट है ना उनको समझो क्या है। आपको पहली चीज़ क्या देखनी है जब ऐसा चीज़ निकल के आ रही हो कि किस क्वाड्रेंट में वैल्यू जा रही है। सेवेंटी प्लस जा रहा है, इसका मतलब फोर्थ क्वाड्रेंट में वैल्यू पहुंच गई। और चौथे क्वाड्रेंट में अगर साइन की वैल्यू पूछी है तो साइन की वैल्यू कैसी होती है चौथे क्वाड्रेंट में? नेगेटिव, तो नेगेटिव साइन लगा दिया आपने, ठीक है। और फिर चेंज किसमें हो रही है और चेंज कौन कौन होता है, ये, ये 90 का जो और मल्टीप्लीकेशन होता है। अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछ लेता हूं कि जी बताइए टेन 180 प्लस थीटा की वैल्यू क्या होती है, और टेन 180 प्लस थीटा की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा तो 180 प्लस थीटा, या फिर मैं टेन, अभी इसका तो कर ही दिया है, चलो कोई नहीं, टेन 180 प्लस थीटा निकालना है तो 180 प्लस थीटा, पता है आपको इवन मल्टीप्लिकेशन है, और 180 और 360 वाले कभी भी चेंज नहीं होते हैं। इसका मतलब ये क्या बन जाएगा, टेन का किसमें रहेगा, हाँ क्या बोलते हैं उसकी वैल्यू को कोई भी, भी कोई चेंज नहीं करेंगे, यानी अनचेंज रहेगा, यानी टेन का टेन में ही रहेगा, कोई वैल्यू चेंज नहीं होगी। और फिर क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, क्योंकि टेन की value second quadrant third quadrant में पॉजिटिव होती है। तो आंसर क्या आएगा इसका, टेन थीटा। बात समझ पा रहे हो? किसी की भी वैल्यू निकाल पाओगे आप इजीली तरीके से, आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा, ठीक है। एक एग्जाम्पल और ले लेता हूँ, आप ध्यान से समझ लीजिएगा। जैसे अगर आपसे पूछ लेता है कि जी बताइए कॉट 360 माइनस थीटा की वैल्यू क्या होगी, 360 माइनस थीटा क्या होगा, तो देखो कैसे निकालोगे 360 माइनस थीटा। सबसे पहली चीज 360 माइनस थीटा, क्या ये चेंज होगा? चेंज होगा क्या? आपको पता है 180 और 360 कभी भी चेंज नहीं होते, यानी कॉट की वैल्यू है, वैल्यू किसमें रहेगी, फिर से कॉट में ही रहेगी, चेंज नहीं होगा, अनचेंज होगा। मैंने लिखा रखा है आपको। अब 360 माइनस थीटा, 360 में से कुछ भी माइनस करोगे तब भी वो किसमें आएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में गया, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉट की जो वैल्यू होती है वो किसकी होती है, नेगेटिव। इसके आंसर क्या आ जाएगा, माइनस के कॉट। आप इतनी बड़ी जो टेबल्स होती है ना, इतनी बड़ी टेबल्स बनाने की जरूरत नहीं है, आप केवल चार लाइन में चेंज कर सकते हो। और वो चार लाइन कौन सी है ये आप देख सकते हो इसमें जो हमने कराई है, क्योंकि साइन अगर चेंज होगा तो साइन कॉस में होगा, टेन कॉट में होगा, सेक कोसेक में होगा, ठीक है, अगर चेंज होगा तो। और कब चेंज होगा, 90 प्लस माइनस थीटा होगा तो चेंज करना है, 180 प्लस माइनस थीटा होगा कोई चेंज नहीं करना होगा आपने, 270 प्लस माइनस थीटा होगा तो जरूर चेंज करना है, और 360 प्लस माइनस थीटा होगा तो कोई भी चेंज नहीं करना। ये चार पॉइंट ऐसे हैं जो पूरी टेबल को खा जाते हैं। इन चार पॉइंट को ही केवल आपको याद रखना है, बाकी किसी।
आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को ये चीज़ समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है, अच्छा लगा है सेशन को तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप लोग नए हैं तो बाकी अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, जहाँ जहाँ आप लोग कर सकते हो आपकी पहुँच बन सकती है। इसी तरीके से बढ़िया बढ़िया चीज़ें आप लोगों के सामने लेके आता रहूँगा। हालांकि थोड़ा सा बोरियत भरा चैप्टर होता है, लेकिन आपको अगर जॉब लेनी है, अच्छा करना है, पेशेंस बरकरार रखिएगा अपना, समझने के लिए अगर इच्छुक हो तो गारंटी से आपको कुछ ना कुछ समझ, ठीक है। कि आशा और उम्मीद के साथ में अगली क्लास में कल आपसे फिर जुड़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद और शुभकामनाएं। आप लोग स्वस्थ रहें। बस चैनल को लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर। Thank you.